Welcome to all of you. Let's crack U P exams of YouTube channel of Unacademy. आप सभी लोगों का let's crack U P exams पे स्वागत है। आज हम लोग इस प्लेटफॉर्म पे Socio-Religious Reform Movement से संबंधित फोर्थ पार्ट को डिस्कस करने वाले हैं, उससे रिलेटेड एमसीक्यू को डिस्कस करने वाले हैं, जो हम लोगों ने लास्ट दो तीन क्लास में Socio-Religious Reform Movement पे डिस्कस किया है, उससे रिलेटेड आज हम लोग एमसीक्यू करेंगे। लेकिन उससे पहले संक्षेप में मैं अपने बारे में बता दूं। Myself Rakesh Singh Rathore, educator and trend analyst for civil services and state P S C exams. I am graduate from Allahabad University, Prayagraj and post graduate from K S J M University, Kanpur. I have fifteen years experience in trend analysis and five years of teaching for U P S C as well as state P S C. I have qualified for personality test in U P P S C and Bihar P S C. I have written main exam in U P S C three times and written main exam in U P P S C continuously from two thousand eight to two thousand eighteen. यह प्लेटफॉर्म U P P S C और U P triple S S C से रिलेटेड है। यहाँ पे U P P S C और U P triple S S C के द्वारा जितने भी तरह के एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं, उन सारे एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए यह एक डिवोटेड प्लेटफॉर्म है, काफ़ी ट्रस्टवर्दी है, जहाँ पे आपको बहुत सारी सुविधाएं प्रोवाइड कराई जाती हैं, जैसे कि डेली लाइव क्लासेस। आप रेगुलर लाइव क्लासेस में पार्टिसिपेट करके अपने एजुकेटर के साथ बिल्कुल प्रॉपर तरीके से एंगेज होकर डिस्कस क्लास में डिस्कस कर सकते हैं, अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। साथ ही साथ लाइव टेस्ट और क्विजेज में पार्टिसिपेट करके रेगुलर बेसिस पे आप अपने प्रिपरेशन को एवेल्युएट कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त जितने भी तरह के एग्जाम होते हैं उनके अलग अलग तरीके का कोर्स स्ट्रक्चर किया गया है, जिससे जिस एस्पायरेंट को जो रिक्वायरमेंट हो उसके अकॉर्डिंग वो कोर्स को सब्सक्राइब कर सके। साथ ही साथ यहाँ इस प्लेटफॉर्म पे आपको वीडियो का अनलिमिटेड एक्सेस दिया जाता है, जिससे कि आप यदि कभी लाइव क्लास किसी वजह से मिस कर जाते हैं तो ऐसा ना हो कि आपका सिलेबस कंप्लीट ना हो सके या फिर आपका कोई कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ है, तो आप वीडियो को देख करके आप अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अपने सिलेबस को भी कंप्लीट कर सकते हैं। इस प्लेटफॉर्म पे काफ़ी ट्रेंड और एक्सपर्ट एजुकेटर हैं, जिनके गाइड में गाइडलाइन को फॉलो करके आप अपने गोल को यथाशीघ्र अचीव कर सकते हैं। इन लोगों को अपने अपने फील्ड में काफ़ी एक्सपीरियंस है, तो आप इन सारी सुविधाओं का लाभ जरूर उठाइए। इन सारी सुविधाओं का लाभ उठाने के लिए आवश्यक है कि आप unacademy ई लर्निंग ऐप को प्ले स्टोर से इंस्टॉल करें। इंस्टॉल करने के बाद आप अपना गोल सेलेक्ट करें। आपका गोल होगा U P P S C, U P P S C और यूपी ट्रिपल एस एस सी।
गोल को सिलेक्ट करने के बाद आप अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को जरूर रजिस्टर करें, जिससे कि आप अपने वीडियो लाइव क्लास को अटेंड करने या वीडियो को देखने में सक्षम हो सकें। ये सारी सुविधाएं बहुत ही नॉमिनल चार्जेस पे अवेलेबल हैं। ये कई तरह के कोर्स स्ट्रक्चर किए गए हैं, जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूँ। One month, three month, six month, twelve month और ट्वेंटी फोर मंथ। ये सारी सुविधाएं बहुत ही नॉमिनल चार्जेस पे अवेलेबल हैं। One month fourteen hundred, three month thirty five hundred, six month fifty six hundred, twelve month seven thousand, twenty four month eighty four hundred. ये उनके लिए है जो पहले से कुछ प्रिपरेशन कर चुके हैं, थोड़ी बहुत कंपटीशन की जानकारी रखते हैं, एग्जाम के पहले वो अपने आप को अपडेट करना चाहते हैं। किसी वजह से इसका एग्जाम के समय में वो कुछ परेशानियों का सामना करते हैं, जिसकी वजह से वो क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं, तो वो क्रैश कोर्स के जरिए अपने प्रिपरेशन को अपडेट कर सकते हैं और कंपटीशन की बारीकियों को समझ सकते हैं। लेकिन जो लोग अभी शुरुआत कर रहे हैं, नए नए हैं, उन सभी लोगों के लिए मैं बता दूं कि ट्वेल्व मंथ या ट्वेंटी फोर मंथ का कोर्स आपके लिए बेहतर होगा। आप शुरुआत कर रहे हैं, आपको बेसिक टू एडवांस की आवश्यकता होगी और बेसिक टू एडवांस के लिए आवश्यक है कि कुछ समय उसमें इन्वेस्ट किया जाए। बिना समय दिए हुए basic to advance preparation possible नहीं है। और ये बहुत ही नॉमिनल चार्जेस पे अवेलेबल है, twelve month seventy seven thousand और twenty four month eighty four hundred. लेकिन सब्सक्रिप्शन लेने से पहले यदि आप मेरा referral code R K S one R K S one डालते हैं तो आपको इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलता है, इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। और ये सेवन थाउजेंड घट के सिक्सटी थ्री हंड्रेड रुपी हो जाता है और ट्वेंटी फोर मंथ घट ट्वेंटी फोर मंथ का एटी फोर हंड्रेड से घट के seven thousand five hundred sixty rupee हो जाता है। ये बहुत ही नॉमिनल चार्जेस हैं। आप इन सारी सुविधाओं का लाभ जरूर उठाइए। ध्यान रखें कि आप एक बार सब्सक्राइब करें करने के बाद आप किसी भी एजुकेटर के क्लास को अटेंड कर सकते हैं। आपको पीडीएफ दिया जाता है, क्लास का पीडीएफ दिया जाता है, साथ ही साथ मंथली मैगजीन प्रोवाइड कराई जाती है और एक ही सब्सक्रिप्शन पे किसी भी एजुकेटर के क्लास को अटेंड करने का फ्रीडम होता है इस प्लेटफॉर्म पे। तो इन सारी सुविधाओं का लाभ आप जरूर उठाइए। तो आज हम लोग एमसीक्यू करते हैं Socio-Religious Reform Movement पे, जो हम लोगों ने लास्ट दो या तीन क्लास में डिस्कस किया हुआ है, उसी से रिलेटेड है। आप लोग इसे बिल्कुल इजीली वे में लीजिएगा, आसानी से धैर्य के साथ आप लोग इसका आंसर करिएगा। आंसर आपको कमेंट करके, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर करना है। तो हम लोग पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। Which of the following statement is or correct? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? स्टेटमेंट फर्स्ट है आपका, Andala or Goda was a female Nayanara son.
Andala or Goda was a female Nayanara saint. Andala was the daughter of Periya Alvar. Periya Alvar. ये दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको इन्हीं में से चूज करना है कि कौन सा सही है और कौन सा सही नहीं है, या फिर दोनों सही है या फिर दोनों में से कोई सही नहीं है। Which of the correct answers, choose the correct answer from the codes given below. Correct answer आपको चूज करना है। ऑप्शन ए है ओनली वन, ऑप्शन बी है ओनली टू, ऑप्शन सी है वन एंड टू बोथ और ऑप्शन डी है आपका नन नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अंडाला या गोदा एक महिला नयनार संत थी। ऑप्शन सेकंड है, स्टेटमेंट सेकंड है। अंडाला पेरिय अलवर अलवार की पुत्री थी। नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुने। ऑप्शन ए है आपका केवल एक, ऑप्शन बी है केवल दो, ऑप्शन सी है वन एंड टू बोथ और आप ऑप्शन डी है आपका इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग कमेंट करके इसका आंसर करेंगे। कमेंट बॉक्स में आप ए बी सी डी लिख करके कमेंट कर सकते हैं। तो मैं बता दूं इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो, only two. Andala or Goda was a female Nayanara saint, ये गलत स्टेटमेंट है। अंडाला या गोदा जो थी वो नयनार नहीं थी, अलवार थी, अलवारा महिला संत थी, इसलिए यह स्टेटमेंट गलत है। But second statement is correct. Andala was the daughter of Periya Alvar, Periya Alvar की वो पुत्री थी, यह करेक्ट स्टेटमेंट है, ये बिल्कुल सत्य है। तो ये ओनली टू, केवल दूसरा सत्य है, तो ओनली टू ऑप्शन आपका ऑप्शन बी है ओनली टू, तो इसमें करेक्ट आंसर होगा आपका ओनली टू। मैं पहले ही बताया था कि जब सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट का फर्स्ट क्लास हुआ था तो मैं रिफॉर्म का एक हल्का सा बैकग्राउंड बताया था कि रिफॉर्म भारत में एक परंपरा रही है कि जब भी कोई समस्या आती है हमारे समाज में, हमारे धर्म में, तो हम उसके सुधार के लिए प्रयास करते हैं और उसी प्रयास का परिणाम सेवन सेवनटीन्थ एटीन्थ सेंचुरी में सेवनटीन्थ एटीन्थ सेंचुरी में हमें देखने को मिलता है। और यहाँ पे भक्ति मूवमेंट शुरू होता है भक्ति सम, भक्ति संप्रदाय के रूप में। नयनार अल, अल, अलवार दो सामने आते हैं वर्ग, नयनारा और अलवर, ये दोनों दो वर्ग सामने आते हैं सुधार के लिए। और इसमें से एक वर्ग जो होता है वो शैव होता है, दूसरा वैष्णव होता है।
तो इन्हीं यही बैकग्राउंड से ये प्रश्न है, इसको मैं डिटेल क्लास में डिस्कस किया हूं, तो आप लोगों को क्लास अगर याद होगा तो आप इसे आराम से समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, who were Nayanars. मैं वहां पे नयनार और अलवार कौन थे ये तो बता दिया, लेकिन मैं बताया नहीं कि कौन किससे जुड़ा हुआ था, क्योंकि मुझे पता था कि इसके बाद मैं नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड रखा हूं। तो who were Nayanars, मैं बताया था कि नैना नयनार और अलवार कौन थे। तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप इजीली इसे हिट कर सकते हैं, इसे आप आंसर कर सकते हैं। तो second, who were Nayanars, option A है शैव, ऑप्शन बी है वैष्णव, ऑप्शन सी है बौद्ध, ऑप्शन डी है जैन। नयनार कौन थे? शैव, वैष्णव, बौद्ध, जैन। आप कमेंट करके कमेंट सेक्शन में अपना आंसर दे सकते हैं। तो मैं बता दूं कि नयनार जो थे वो शैव थे, शैव धर्म को मानने वाले थे, शैव के फॉलोवर थे। इनकी टोटल जो संख्या बताई जाती है वो तिरसठ बताई जाती है। जो अलवार हैं उनकी टोटल संख्या बारह बताई जाती है। अलवारों में एक महिला संत थी अंडाला, अंडाला या इन्हें गोदा के नाम से भी जाना जाता है। जो पहला क्वेश्चन था अंडाला या गोदा, तो ये अलवार थी। और ये जो नयनार थे वो तिरसठ, इनका संख्या बताया जाता है कि ये तिरसठ थे टोटल नयनार संत। ये शैव शिव की पूजा से संबंधित थे, शिव की भक्ति करते थे। तो इसमें करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, what is the reason of the rise of caste movement. What is the reason, जो भारत में मॉडर्न इंडिया में जाति से संबंधित आंदोलन हुए हैं, बस आपको यही बताना है कि इसके पीछे क्या कारण थे, कौन से ऐसे कारण थे जिसके वजह से भारत में जाति से संबंधित, जातियों की पहचान से संबंधित, जातियों के पुनरुत्थान से संबंधित आंदोलन की शुरुआत हुई। और वो रीजन यहाँ पे दिए गए हैं। रीजन फर्स्ट है सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट, सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन। स्टेटमेंट सेकंड है स्टार्ट ऑफ रेलवे, रेलवे की शुरुआत। ऑप्शन थर्ड है मॉडर्न एजुकेशन, आधुनिक शिक्षा। और ऑप्शन फोर्थ फोर्थ है, स्टेटमेंट फोर्थ है इक्वलिटी बिफोर the law, कानून के समक्ष समता। Choose the correct answer from the codes. कूट से सही उत्तर का चयन करना है। ऑप्शन ए है one and two, option B है one two and three, option C है टू थ्री एंड फोर और ऑप्शन डी है वन टू थ्री फोर। जाति आंदोलन के उदय का कारण क्या है? पहला है सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन, ये कारण में। दूसरा है रेलवे की शुरुआत, तीसरा है आधुनिक शिक्षा और चौथा है कानून के समक्ष समानता। इन चारों में से कौन से ऐसे कारण थे, या सभी थे, या इनमें से कोई एक नहीं था या दो नहीं थे, तो इसको चूज करना है आपको। कोड आपको सामने दिया गया है कि कोड वन एंड टू है, पहला ऑप्शन में एक फर्स्ट और सेकंड है, ऑप्शन सेकंड बी जो है वन टू एंड थ्री है, option C two three and four, option D one two three and four. तो टोटल आपको जाति आंदोलन के उदय के कारण, उभार के कारण, इनके शुरुआत के कारण बताना है कि कौन कौन सी ऐसी परिस्थितियां आई थी, क्या कारण थे जिसके वजह से यह आंदोलन, इस आंदोलन की शुरुआत हुई। तो इसमें करेक्ट आंसर होगा आपका डी, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। ये सभी के सभी हमने डिस्कस किया हुआ है इन पॉइंट्स पे कि सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन होते हैं। सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन शुरुआत तो अपर कास्ट के जरिए होता है, अपर कास्ट इसका शुरुआती दौर में नेतृत्व करता है, जैसे कि ब्रह्म समाज हो, ब्रह्म समाज हो या फिर आर्य समाज हो या फिर रामकृष्ण मिशन हो, ये सभी आंदोलन जो हैं वो अपर कास्ट के द्वारा लीड किए गए हैं, ब्रह्म समाज, आर्य समाज, रामकृष्ण मिशन। बट इन्हें लीड करने वाले जो लोग थे वो अपर कास्ट के थे, इसमें पार्टिसिपेट करने वाले सभी थे, इसमें पार्टिसिपेट जो करने वाले थे वो सभी लोग थे, इसमें जो भागीदारी थी सभी लोगों की थी। इस समाज की सदस्यता, चाहे ब्रह्म समाज हो, आर्य समाज हो, रामकृष्ण मिशन हो या कोई भी सुधार आंदोलन जो उस समय चल रहा था, उसकी सदस्यता किसी के पास भी हो सकती थी। वह सभा में जा सकता था, समाज में भाग लेगा ले सकता था और समाज के कार्यक्रमों को अपना सकता था। तो ये सारे कार्य, तो इसमें ऐसा तो था नहीं कि केवल अपर कास्ट के लोग ही शामिल थे, इसमें लोअर कास्ट के लोग भी शामिल थे जिन्हें निम्न जातियां कहा जाता था, ये लोग भी इसमें शामिल होते थे। तो जब ये शामिल होते थे तो ये सारे के सारे जो मूवमेंट हैं, ये सारे के सारे movement at least caste system का विरोध किए हुए हैं, कास्ट सिस्टम का विरोध किए हुए हैं, जाति प्रथा का ये विरोध कर रहे हैं। इसमें पार्टिसिपेट करने वाले निम्न जाति के लोग हैं, इसका लीड करने वाले अपर कास्ट के लोग हैं, और जो समाज है, जो संगठन है, वह कास्ट सिस्टम का विरोध कर रहा है।
तो जो निम्न जातियां हैं, जो लोअर कास्ट हैं, उनमें अवेयरनेस आता है, जागरूकता आती है कि अगर यह व्यवस्था ईश्वरकृत होती, भगवान के द्वारा बनाई गई होती, तो फिर ये जो संगठन है इस जाति प्रथा का विरोध क्यों करते। उनके मन में ये प्रश्न आता है और धीरे धीरे उनमें जागरूकता आती है और एक समय के बाद near about mid of nineteen century mid of nineteen century Bharat में जाति आंदोलन की शुरुआत हो जाती है। कुछ समय तक इन समाजों में पार्टिसिपेट करते हैं और मिड ऑफ नाइनटीन सेंचुरी आते आते लगभग बहुत ही छोटे पैमाने पे बेसिकली जो जाति आंदोलन है वो बीसवीं सदी का मुख्य रूप से बीसवीं सदी में इसकी पहचान बहुत ही मजबूत आंदोलन के रूप में सामने आती है। लेकिन नाइनटीन सेंचुरी के मिड से छोटे मोटे संगठन, व्यक्तिगत स्तर के प्रयास सामने आने लगते हैं। उसी तरह से रेलवे की शुरुआत में भी मैं डिस्कस किया हुआ था कि जब रेलवे की शुरुआत हुई तो इसमें सिस्टम था कि आप पैसा दीजिए पैसा दीजिए टिकट लीजिए और आपको जा करके ट्रेन में बैठ जाइए। रेलवे की सुविधा यही थी कि पैसा दीजिए, टिकट लीजिए, जाके बैठ जाइए। यहाँ पे ये नहीं पूछा जाता था कि आप किस कास्ट के हैं, आप किस कास्ट के हैं। एक बर्थ है, इस पे मान लीजिए कि चार लोग बैठे हुए हैं, तो चार लोग बैठे हुए हैं तो यहाँ पे हो सकता है कि ये ब्राह्मण हो, ये क्षत्रिय हो, ये वैश्य हो, ये शूद्र हो। तो चूंकि पैसा दे करके टिकट खरीदना है और इसे आप रोक नहीं सकते, यह पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम है। तो जब आप इस पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम में यात्रा कर रहे हैं, ट्रेवल कर रहे हैं, तो यहाँ पे लोगों का एक दूसरे से संपर्क होता है, एक दूसरे से संपर्क होता है और इससे आप बच नहीं सकते थे। तो इसने जाति प्रथा की जो रूढ़ियां थी उसे तोड़ने का काम किया। कोई गारंटी नहीं, आप जान भी जाएंगे कि बगल में आप उच्च जाति के हैं, आप ब्राह्मण हैं, आप क्षत्रिय हैं, लेकिन आपके बगल में अगर कोई शूद्र बैठा हुआ है, कोई अनटचेबल बैठा हुआ है, कोई आउटकास्टर्स बैठा हुआ है, तो आप उसे रोक नहीं सकते, आप उसे उतार नहीं सकते। यह पब्लिक ट्रांसपोर्ट था और जानने के बावजूद भी आप उससे संपर्क करते हैं, जिसे आप अस्पृश्य मानते हैं, अनटचेबल मानते हैं, उसी के साथ आपको बैठ के रेलवे में मजबूरी में यात्रा करना पड़ता है और मजबूरी में ही सही, लेकिन जाति प्रथा की रूढ़ियां यहाँ से टूटती हैं। फिर मॉडर्न एजुकेशन, मॉडर्न एजुकेशन जो आया वो साइंटिफिक अप्रोच पे था, वो साइंटिफिक अप्रोच था उसका। वह लोगों के बीच जो परंपराएं थी उसे रेशनल तरीके से सोचने के लिए बाध्य किया आधुनिक शिक्षा ने। जो आधुनिक शिक्षा की शुरुआत हुई वह वैदिक शिक्षा से डिफरेंट थी। जो वैदिक शिक्षा की प्रणाली थी उससे डिफरेंट थी। वहाँ पे तार्किक तरीके से सोचा जाता था, किसी भी व्यवस्था को अपनाने से पहले उस पर विचार किया जाता था, तर्क किया जाता था। जब वैदिक लर्निंग को अपनाया गया था तो ऐसा नहीं था कि बिना विचार के ही, बिना तर्क के ही इसे अपना लिया गया था। इसे भी विचार के साथ, तर्क के साथ ही अपनाया गया था, लेकिन युग के अनुरूप हम उसमें परिवर्तन नहीं कर पाए। इवन जो परिवर्तन हुआ वो निगेटिव सेंस में परिवर्तन होता चला गया, निगेटिव सेंस में परिवर्तन होता चला गया, जिसके वजह से यहाँ पे समस्याएं आती हैं। उसी तरह से कानून के समक्ष समता, अठारह सौ इकसठ में इंडियन पेनल कोड, फिर आगे चल करके हाई कोर्ट अधिनियम, फिर कई तरह के दंड सी आर पी सी, सी पी सी, ये सभी आते हैं। और ये कास्ट बेस्ड नहीं थे, ये जो कानून थे वो कास्ट बेस्ड नहीं थे कि जाति के आधार पे। पहले भारत में व्यवस्था यह थी कि जातियों के आधार पे दंड दंड का निर्धारण किया जाता था। ब्राह्मण के लिए अलग व्यवस्था थी, क्षत्रिय के लिए अलग, वैश्य के लिए अलग और शूद्र के लिए अलग। लेकिन जो ये कानून आता है, नया जो कानून आता है, इस कानून के समय समक्ष सभी लोग समान थे। एक ही अपराध के लिए सबके लिए एक ही प्रकार के दंड का निर्धारण किया गया। यहाँ पे जाति से संबंधित कोई मामला नहीं था कि जातियां डिफरेंट हैं तो उनके लिए अलग अलग दंड का प्रावधान किया जाए। तो ये चारों ही चीजें करेक्ट हैं जाति आंदोलन के उभार के लिए, ये चारों ही महत्वपूर्ण हैं। इस वजह से जो ऑप्शन डी होगा वो करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं। What was the symbol of Satyashodhak Samaj? What was the symbol of Satyashodhak Samaj? Satyashodhak Samaj का प्रतीक चिन्ह क्या था? What was the symbol of Satyashodhak Samaj, उसका प्रतीक चिन्ह क्या था? Option A Ram, option B Hanuman, option C Raja Bali, option D Ravan. Option A है आपका सत्यशोधक समाज का प्रतीक चिन्ह, option A Ram, option B Hanuman, option C Raja Bali, option D Ravan. तो आपको बताना है कि इन चारों में से कौन है। तो इसमें करेक्ट आंसर आपका सी होगा, राजा बलि। करेक्ट आंसर आपका सी होगा, राजा बलि थे। मैं क्लास में डिस्कस के समय बताया ही था कि सत्यशोधक समाज के जो संस्थापक थे वो ज्योतिबा फुले थे, ज्योतिबा फुले। और ज्योतिबा फुले ने ज्योतिबा फुले ने सत्यशोधक समाज की स्थापना करने के बाद ब्राह्मणवादी व्यवस्था का, यह कास्ट कास्टिज्म के विरोध में आंदोलन हुआ था, तो ये ब्राह्मणिज्म का विरोध करते हैं, ब्राह्मणिज्म का विरोध करते हैं और कहते हैं कि राम जो है वो ब्राह्मणों के प्रतीक चिन्ह है, ब्राह्मणवाद के प्रतीक चिन्ह है राम। और ये जो राम है उन्होंने राजा बलि की राजा बलि की धोखे से हत्या की थी। और ये जो ब्राह्मण है ये भी जो आउटकास्टर्स हैं, दलित हैं, इनका शोषण करते हैं, इन्हें ह्यूमिलिएट करते हैं, इन्हें शास्त्र, हिंदू धर्म और शास्त्र की गलत बातें बता करके उनका शोषण करते हैं। इस वजह से विरोध के प्रतीक के रूप में राजा बलि को उन्होंने सत्यशोधक समाज का सिंबल बनाया, सिंबल रखा राजा बलि को। तो ये ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर होगा सी, राजा बलि सत्यशोधक समाज के प्रतीक चिन्ह थे Raja Bali. Next, which of the following is not correct about Satyashodhak Samaj? Which of the following is not correct about Satyashodhak Samaj? Satyashodhak Samaj के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? Opposing Sanskritic Hinduism, option A है opposing Sanskritic Hinduism, option B promotion of promotion of regionalism, Sanskrit सांस्कृतिक संस्कृत हिंदू संस्कृतवादी हिंदुत्व का सत्यशोधक समाज के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। ऑप्शन ए है आपका अपोजिंग सांस्कृतिक हिंदुइज्म, संस्कृतवादी हिंदुत्व का विरोध। ऑप्शन सेकंड है प्रमोशन ऑफ रीजनलिज्म, क्षेत्रवाद का प्रो, को प्रोत्साहन, प्रमोशन ऑफ रीजनलिज्म क्षेत्रवाद को प्रोत्साहन। ऑप्शन सी है बिलीव इन जेंडर इक्वलिटी, लिंग समानता में विश्वास। और ऑप्शन डी है रिमूविंग सोशियो इकोनॉमिक इनइक्वलिटी, सामाजिक आर्थिक असमानता को दूर करना। इन चारों में से कौन सा स्टेटमेंट है जो सत्यशोधक समाज के बारे में सही नहीं है, सत्य नहीं है? संस्कृतवादी हिंदुत्व का विरोध, क्षेत्रवाद को प्रोत्साहन, लिंग समानता में विश्वास, सामाजिक आर्थिक असमानता को दूर करना। तो आप लोग कमेंट के जरिए आंसर कर सकते हैं। इसमें करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, इन्हों यह सही नहीं है, क्षेत्रवाद को उन्होंने प्रोत्साहन दिया था, यह बात सही नहीं है, इसलिए करेक्ट आंसर बी होगा। इसके अतिरिक्त तीनों बातें सही हैं। उन्होंने संस्कृतवादी हिंदुत्व का विरोध किया था, मैं अभी बताया कि उन्होंने बताया कि राम जो है वो ब्राह्मणवादी व्यवस्था के प्रतीक हैं, इसके अगेंस्ट उन्होंने राम राजा बलि को सत्यशोधक समाज का प्रतीक चिन्ह बनाया। वो बताते हैं कि जो संस्कृत ग्रंथ हैं उसे पढ़ने में जो सक्षम लोग हैं वो जो ग्रंथों को नहीं पढ़ सकते, जो काव्यों को महाकाव्य को नहीं पढ़ सकते, वेद को नहीं पढ़ सकते। क्यों? क्योंकि ये संस्कृत में लिखे गए हैं और संस्कृत इनको आता नहीं है, और इसी संस्कृत के ग्रंथ जो हैं का आधार बना के जो ब्राह्मण हैं वो अन्य जातियों की शोषण करते हैं, इसलिए वो संस्कृतवादी हिंदुत्व का विरोध करते हैं। साथ ही साथ वो लिंग समानता और सामाजिक आर्थिक असमानता को दूर करने में भी विश्वास रखते हैं, लिंग समानता में वो विश्वास करते हैं। उनका सामाजिक आर्थिक मामलों में था कि उनका कहना था कि जो अपर कास्ट है और जो लोअर कास्ट है, अपर कास्ट और लोअर कास्ट, इनके बीच जो इकोनॉमिक गैप है वो बहुत बड़ा गैप है, और इस गैप के वजह से जो सोशल गैप है वो भी बहुत बड़ा हो गया है, और इसके वजह से इनका शोषण होता है। तो ये सामाजिक आर्थिक असमानता को दूर करने की बात करते हैं। तो ये सत्यशोधक समाज के बारे में यह क्षेत्रवाद को प्रोत्साहन, यह स्टेटमेंट गलत है। उस समय क्षेत्रवाद जैसी कोई कॉन्सेप्ट नहीं था, क्षेत्रवाद का बात वो नहीं करते हैं। नेक्स्ट है आपके सामने, Who said that one religion, one caste and one God? Who said that one religion, one caste and one God? किसने कहा था कि एक धर्म, एक जात और एक भगवान, एक ईश्वर? किसने कहा था? कुमारन आसन, ऑप्शन ए है आपका कुमारन आसन, ऑप्शन बी है डॉक्टर पलपू, ऑप्शन बी है डॉक्टर पलपू, ऑप्शन सी है श्री नारायण गुरु, ऑप्शन सी है श्री नारायण गुरु, ऑप्शन डी है रामास्वामी नायकर। रामास्वामी नायकर। इन चारों में से आपको बताना है कि कौन, किसने कहा था कि एक धर्म, एक जाति और एक भगवान, एक ईश्वर। तो ये श्री नारायण गुरु ने कहा था, इसलिए ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। श्री नारायण गुरु ने यह बात कही थी। ये एस एन डी पी के संस्थापक थे। S N D P Shri Narayan Guru धर्म परिपालना जो मूवमेंट हुआ था, S N D P movement Kerala में, उसके संस्थापक थे। केरला में एस एन डी पी मूवमेंट हुआ था, उसके संस्थापक थे। ये केरल के एझवा समुदाय से संबंधित थे, एझवा समुदाय से संबंधित थे और एझवा केरल के अस्पृश्य जातियां थीं। एझवा अनटचेबल थे, केरल की अनटचेबल जाति थी और इसी जाति से ये संबंधित थे श्री नारायण गुरु। इसलिए ये जाति प्रथा के कंप्लीट एलिमिनेशन की बात करते हैं कि कंप्लीटली इसे एबॉलिश कर देना चाहिए, क्योंकि यह व्यवस्था किसी के शोषण पर आधारित है।
और इसीलिए उन्होंने कहा था कि one religion one caste one God, एक ही धर्म है, जाति भी एक ही है कि मानव जाति है, और ईश्वर भी उसका एक ही है। तो इसलिए इसमें correct answer option C Shri Narayan Guru होंगे। Next, who was not related with S N D P? Who was not related with S N D P? S N D P को मैंने बहुत ही अच्छे से डिस्कस किया हुआ है, मैं पहले ही बताया हूं कि इसका फुल फॉर्म जो होता है क्लास के डिस्कस में मैं बताया हूं। तो एस एन डी पी का मतलब होता है श्री नारायण श्री नारायण धर्म परिपालना, धर्म परिपालना। तो इसमें बताना है आपको कि कौन एस एन डी पी से संबंधित नहीं था। C N Mudaliar, doctor Palpu, Kumaran Asan और श्री नारायण गुरु। तो एक तो अभी हम लोगों ने डिस्कस ही कर लिया था एस एन डी पी से श्री नारायण गुरु। अब आपके लिए बहुत ही इजी हो गया है कि चार में से एक ऑप्शन तो ऐसे ही बाहर निकल गया, अब तीन ही ऑप्शन में आपको चूज करना है कि C N Mudaliar, doctor Palpu, Kumaran Asan, इन लोगों में से कौन नहीं थे, कौन संबंधित नहीं थे। तो ये सी एन मुदलियार थे। सी एन मुदलियार इससे संबंधित नहीं थे, ये जस्टिस मूवमेंट से संबंधित थे, जस्टिस मूवमेंट से, या फिर C N Mudaliar temple entry movement से संबंधित थे, टेम्पल एंट्री मूवमेंट से संबंधित थे, डायरेक्टली नहीं इनडायरेक्ट रूप में। ये सी एन मुदलियार मंदिर प्रवेश आंदोलन से डायरेक्टली रिलेटेड नहीं थे, इनडायरेक्टली रिलेटेड थे। तो C N Mudaliar, doctor Palpu, Kumaran Asan, Shri Narayan Guru में ऑप्शन ए करेक्ट होगा। ये सी एन मुदलियार जो थे वो एस एन डी पी से नहीं रिलेटेड थे, जस्टिस मूवमेंट से रिलेटेड थे, न्याय आंदोलन न्याय आंदोलन से, न्याय दल से, जस्टिस पार्टी से। नेक्स्ट है आपका which of the following statement was not correct? Which of the following statement was not correct about S N D P? अब आपको एस एन डी पी के बारे में कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है इसे आपको सिलेक्ट करना है। ऑप्शन ए है S N D P movement was founded by Shri Narayan Guru. Option A है S N D P movement was founded by Shri Narayan Guru. Option B है S N D P movement was related to Ezhava community of Madras. S N D P movement was related to Ezhava community of Madras. Option C है Kumaran Asan was first general secretary of S N D P. Option D है S N D P was registered under the Indian Company Act nineteen zero three. निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन एस एन डी पी के बारे में सत्य नहीं है?
ऑप्शन ए है श्री नारायण गुरु ने एस एन डी पी आंदोलन की स्थापना की थी। ऑप्शन बी है एस एन डी पी मद्रास के एझवा समुदाय से संबंधित थे। ऑप्शन सी है एस एन डी पी के पहले सचिव कुमारन आसन थे। ऑप्शन डी है एस एन डी पी भारतीय कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ तीन के तहत पंजीकृत थे। तो आपको इसी चार में से सिलेक्ट करना है कि कौन सा करेक्ट नहीं है। आपको ध्यान देना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो इसमें ऑप्शन बी सत्य नहीं है। ऑप्शन बी की सारी बातें सत्य हैं सिवाय मद्रास के। S N D P movement was related to Ezhava community, अगर यहीं पे ये सेंटेंस खत्म हो जाता तो ये बिल्कुल सही बात है, लेकिन ऑफ मद्रास जो वर्ड है उस मद्रास के जगह पे यहाँ पे केरला होना चाहिए। केरला, मैं बताया कि एस एन डी पी मूवमेंट की शुरुआत केरला में हुआ था, एझवा कम्युनिटी में। एज केरल के दो फेमस अनटचेबल कास्ट थे, एक था एझवा, एक था एझवा और दूसरा था पुलैया। पुलैया, ये दो कास्ट थी जो अनटचेबल थी। एझवा उस समय के केरल के टोटल पॉपुलेशन का लगभग छब्बीस परसेंट थे एझवा, और उन्हें बहुत तरह के अधिकार नहीं मिले हुए थे, जिसकी वजह से इनके बीच से जातीय आंदोलन उभर के आया था। नेक्स्ट है आपका चूज the correct answer. इसमें से आपको करेक्ट आंसर चूज करना है। ऑप्शन ए है सत्यशोधक समाज महाराष्ट्र, इसे आपको मैच करना है, सुमेलित करना है। ऑप्शन ए है सत्यशोधक समाज महाराष्ट्र, ऑप्शन बी है S N D P movement Kerala, option C है justice party Karnataka, option D है द्रविड़ कड़गम तमिलनाडु। द्रविड़ कड़गम तमिलनाडु, इन चारों में से कौन इसमें not correct होगा? ये क्वेश्चन आप लोग not correct के रूप में देखिए, सॉरी इसमें मिसटाइपिंग हो गया है, ये होगा सही सुमेलित करें, मैच the correct, इसका होगा मैच the correct, सही को सुमेलित करें, मैच the correct, सही को सुमेलित करें।
और इसके बाद and choose the correct answer. तो करेक्ट जो है वो match which is not correct, sorry match which is not correct या only which is not correct, which is not correct, कौन सही सुमेलित नहीं है, which is not correct matched. तो Satyashodhak Samaj Maharashtra, S N D P Kerala, Justice Party Karnataka, Dravida Kazhagam Tamil Nadu सही सुमेलित नहीं है, ये चूज करना है आपको, सही सुमेलित नहीं है। सत्यशोधक समाज महाराष्ट्र बिल्कुल सही है, एस एन डी पी केरल बिल्कुल सही है। न्याय दल, न्याय दल की जो बात है वो कर्नाटक में नहीं था, ये तमिलनाडु में था। तमिलनाडु उस समय का मद्रास, तमिलनाडु उस समय का मद्रास। और द्रविड़ कड़गम बिल्कुल सही है, न्याय दल से ही निकला हुआ है। द्रविड़ कड़गम न्याय दल से, जस्टिस पार्टी से निकले हुए आंदोलन है, जस्टिस पार्टी से ही निकले हुए, जस्टिस पार्टी के ही एक नेता थे E V Ramaswamy Naicker, E V Ramaswamy Naicker, इन्होंने नायकर इन्होंने ई वी रामास्वामी नायकर ने, इन्हें पेरियार भी कहा जाता है, इनका फेमस जो नाम है वो पेरियार है, इन्हें पेरियार कहा जाता है। ए वी रामास्वामी नायकर ने सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट की शुरुआत की थी, सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट की शुरुआत की थी। ये न्याय दल से संबंधित थे, न्याय दल से ही संबंधित थे ये ए वी रामास्वामी नायकर। ये आत्मसम्मान आंदोलन की शुरुआत किए थे और यह आत्मसम्मान आंदोलन मद्रास तमिलनाडु में हुआ था। तो यही करेक्ट सुमेलित नहीं है, अन्य तीन सुमेलित हैं, तो करेक्ट आंसर इसका होगा ऑप्शन सी, जो सही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट आपका, who is famous by the name of Periyar, who is famous by the name of Periyar. अब इस प्रश्न का कोई मतलब नहीं है क्योंकि लास्ट क्वेश्चन में ही मैं इसको डिस्कस कर दिया, ये मुझे याद नहीं रहा। तो यहाँ पे ऑप्शन ए होगा इसका करेक्ट, रामास्वामी नायकर, अभी लास्ट क्वेश्चन पे डिस्कस किया था। तो पेरियार के नाम से प्रसिद्ध हैं श्री रामास्वामी ई वी रामास्वामी नायकर, तो इसको हमने पहले ही डिस्कस कर लिया है। Who is not related with justice movement, न्याय दल से या न्याय आंदोलन से कौन संबंधित नहीं था? Who is not related with justice movement? Justice movement से या जस्टिस पार्टी से कौन संबंधित नहीं था? P Tyagaraj, P Tyagaraj, Kumaran Asan, C N Mudaliar और Ramaswamy Naicker. P Tyagaraj, Kumaran Asan, C N Mudaliar और रामास्वामी नायकर, इनमें से कौन जस्टिस मूवमेंट से या जस्टिस पार्टी से संबंधित नहीं था? आपको बताना है। P Tyagaraj, Kumaran Asan, C N Mudaliar, Ramaswamy Naicker. Comment करके option A B C D आप चूज कर सकते हैं, तो चूज करके कमेंट कर सकते हैं ए बी सी डी, इनमें से जो आपको लगे। वैसे इसका करेक्ट आंसर बी होगा, कुमारन आसन। कुमारन आसन जो थे वो एस एन डी पी से संबंधित थे, एस एन डी पी मूवमेंट से संबंधित थे, एस एन डी पी movement से ये संबंधित थे। श्री नारायण धर्म परिपालना आंदोलन से ये संबंधित थे Kumaran Asan. Next, which of the following statement is or correct? Which of the following statement is or correct? Option दो स्टेटमेंट है, इनमें से आपको चूज करना है। Indian Social Conference was founded by M G Ranade. Indian Social Conference was founded by M G Ranade. Second statement है, its first session was organised in Madras in eighteen eighty seven. निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कथन एक है कि इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस का गठन एम जी रानाडे ने की थी। सेकंड स्टेटमेंट है आपका, इसका पहला सम्मेलन अठारह सौ सत्तासी में मद्रास में हुआ था। इसका पहला सम्मेलन अठारह सौ सत्तासी में मद्रास में हुआ था। आपको कूट से आंसर चूज करना है कोड से। ऑप्शन ए है ओनली वन, ऑप्शन बी है ओनली टू, ऑप्शन सी है वन एंड टू बोथ और ऑप्शन डी है नन ऑफ these, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, इनमें से कोई नहीं। Social conference, Indian Social Conference, तो इसका करेक्ट आंसर सी होगा। इसका करेक्ट आंसर सी होगा। वन एंड टू दोनों ही स्टेटमेंट, जो फर्स्ट और सेकंड दोनों ही स्टेटमेंट है बिल्कुल करेक्ट है। इसकी स्थापना एमजे एमजी रानाडे ने की थी। इसका पहला सेशन अठारह सौ सत्तासी में मद्रास में हुआ था। वहीं पे जहां पे कांग्रेस का, ऑल इंडिया कांग्रेस का अठारह सौ सत्तासी का जो सेशन हुआ था वो भी मद्रास में ही हुआ था, मद्रास में ही हुआ था। और इसी मद्रास में कांग्रेस के पंडाल में ही सोशल इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस का भी सेशन हुआ था। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट सत्य हैं, फर्स्ट और सेकंड दोनों।
Next, which of the following statement is not correct about socio-religious reform movement? Which of the following statement is not correct about socio-religious reform movement? सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? Which of the following statement is not correct about socio-religious reform movement? सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए है promoting scientific knowledge, option B है racist colonial colonial culture and ideological hegemony, option C है कम्युनल टेंडेंसी, ऑप्शन डी है contacted with contacted with rural areas and farmers. Option A है वैज्ञानिक सोच को प्रोत्साहन, ऑप्शन बी है औपनिवेशिक संस्कृति और वैचारिक प्रभुत्व का विरोध, ऑप्शन सी है सांप्रदायिक प्रवृत्ति, ऑप्शन डी है ग्रामीण एवं किसानों से संपर्क। इन चारों में से कौन सा कथन सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट के बारे में सही नहीं है? Not correct, सही नहीं है। सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन के बारे में कौन सी बात सही नहीं है? तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा। ऑप्शन डी ग्रामीण एवं किसानों से संपर्क सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन ने नहीं किया था। यह अपर यह बेसिकली अर्बन एरिया के जो अर्बन एरिया के मिडिल क्लास थे मिडिल क्लास थे उनसे रिलेटेड ये था। जो शहरी बुद्धिजीवी वर्ग था, थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा वर्ग था, उससे ये संबंधित था, उन्हीं के संपर्क में आ पाया था, उन्हीं के नेतृत्व में ये चला था। दूसरी बात, यह बेसिक वह उन लोगों से संबंधित मुद्दे को उठाया। यहाँ पे जो इशू थे वो बेसिकली अपर कास्ट से रिलेटेड थे। बहुत कम ऐसे मूवमेंट हुए जो आम लोगों की समस्याओं को सामने लेके आए, वो अपर कास्ट से रिलेटेड ही मूवमेंट, इस पे ये प्रश्न चिन्ह भी उठाया जाता है। लेकिन कुछ एक मुद्दे थे जो अपर कास्ट से रिलेटेड थे, बहुत सारे मुद्दे थे जो ऑल ओवर इंडिया से रिलेटेड थे, हर एक व्यक्ति से रिलेटेड थे। तो सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन के बारे में जो ऑप्शन डी है वो करेक्ट नहीं है। ग्रामीण एवं किसानों से संपर्क इसने इस आंदोलन ने नहीं किया था। नेक्स्ट है आपका, who is called the first modern Indian? Who is called the first modern Indian? किसे प्रथम आधुनिक भारतीय कहा जाता है? Who is called the first modern Indian? किसे प्रथम आधुनिक भारतीय कहा जाता है? ऑप्शन ए है राजा राम मोहन राय, ऑप्शन बी है स्वामी विवेकानंद, ऑप्शन सी है बी आर अंबेडकर और ऑप्शन डी है महात्मा गांधी। किसे प्रथम भारतीय आधुनिक भारतीय कहा जाता है? Raja Ram Mohan Roy, Swami Vivekananda, B R Ambedkar, Mahatma Gandhi. तो इसमें करेक्ट आंसर होंगे Raja Ram Mohan Roy, father of Indian Renaissance. जो राजा राम मोहन राय थे उनके नेतृत्व में भारत में पुनर्जागरण की शुरुआत होती है। भारत में पुनर्जागरण की शुरुआत होती है और शुरुआत करने वाले राजा राम मोहन राय थे, जिसके वजह से इन्हें father of father of Indian Renaissance, भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है। इंडियन रेनेसा रेनेसेंस, भारतीय पुनर्जागरण, इन्हें भारत के पुनर्जागरण, भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है। इन्होंने शुरुआत किया था, इसलिए इन्हें फर्स्ट मॉडर्न इंडियन भी कहा जाता है, प्रथम आधुनिक भारतीय भी कहा जाता है, जो किसी भी बात को बगैर तर्क के एक्सेप्ट नहीं करते थे, वह कही सुनी बातों पे यकीन नहीं करते थे, इस वजह से इन्हें फर्स्ट मॉडर्न इंडियन कहा जाता है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है what is not correctly match, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? Which is not correctly match, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो वाइकोम सत्याग्रह के पी केशव मेनन, के पी केशव, वाइकोम सत्याग्रह, इनका पूरा नाम केशी केशव मेनना है, या केशी के पी केशव भी इन्हें कहा जाता है। कंप्लीट नेम जो होगा उसमें मेनन जुड़ा हुआ होगा, तो मेनन भी रहे तो भी फेमस नेम के पी केशव ही है। तो वाइकोम सत्याग्रह के पी केशव, गुरुवायूर सत्याग्रह टी के माधवन, गुरुवायूर सत्याग्रह T K Madhavan, Justice Party P Tyagaraj, S N D P Shri Narayan Guru. इन चारों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? इन चारों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? वाइकोम सत्याग्रह के पी केशव, गुरुवायूर सत्याग्रह टी के माधवन, न्याय दल पी त्यागराज, एस एन डी पी श्री नारायण गुरु। तो इसमें वाइकोम सत्याग्रह से के पी केशव रिलेटेड थे, जस्टिस पार्टी से पी त्यागराज रिलेटेड थे, एस एन डी पी हम लोगों ने कई बार डिस्कस कर लिया, श्री नारायण गुरु इससे संबंधित थे। तो जब तीन को हमने देख लिया तो सीधी सी बात है कि गुरुवायूर सत्याग्रह से टी के माधवन रिलेटेड नहीं होंगे। टी के माधवन अभी कुछ देर पहले मैं बताया था कि ये भी जस्टिस पार्टी से ही रिलेटेड थे। टी के माधवन भी जस्टिस पार्टी से रिलेटेड थे। गुरुवायूर सत्याग्रह से जो रिलेटेड फेमस पर्सनालिटी थे वो के केलप्पन थे। के केलप्पन, के केलप्पन इससे संबंधित महत्वपूर्ण फेमस पर्सनालिटी थे। इसके अतिरिक्त P Krishna Pillai, P P Krishna Pillai, संबंधित थे इनसे, ए के गोपालन संबंधित थे इससे, गुरुवायूर सत्याग्रह से। तो तीन लोग हैं, के केलप्पन, पी कृष्ण पिल्लई और ए के गोपालन। बहुत सारे लोग जुड़े हुए थे, लेकिन जो तीन लोग फेमस थे जिन्होंने लीड किया था वो थे के केलप्पन फेमस। तो गुरुवायूर सत्याग्रह इसमें करेक्टली मैच नहीं है, तो ऑप्शन इसमें बी करेक्ट होगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। Next, Vaikom Satyagraha was related to widow remarriage, child marriage, temple temple entry, economic inequality. Vaikom Satyagraha संबंधित था विधवा पुनर्विवाह, बाल विवाह, मंदिर प्रवेश, आर्थिक असमानता। इनमें से किससे संबंधित था आपको बताना है वाइकोम सत्याग्रह को। तो वाइकोम सत्याग्रह टेम्पल एंट्री से रिलेटेड था, मंदिर प्रवेश आंदोलन था। टेम्पल एंट्री हम लोगों ने देखा है कि टेम्पल एंट्री केरल में त्रावणकोर में चला था। त्रावणकोर में मंदिर प्रवेश आंदोलन था त्रावणकोर का। वाइकोम एक छोटा सा जगह था त्रावणकोर में, वहां पे एक मंदिर था, उसी मंदिर उस मंदिर के आस में दलितों को प्रवेश की अनुमति नहीं थी। साथ ही साथ इस मंदिर से सटे हुए जो सड़क थे जो सड़क थे उस पे उनके चलने की भी अनुमति नहीं थी। और इसी की मांग को लेकर के मंदिर में प्रवेश करने की तथा इस सड़क पर चलने की मांग को लेकर के आंदोलन किया गया था वाइकोम सत्याग्रह। तो वह मंदिर प्रवेश से संबंधित है, तो ये करेक्ट आंसर होगा इसका, मंदिर प्रवेश, टेम्पल एंट्री एंट्री। नेक्स्ट होगा आपका, which movement was supported by Mahatma Gandhi? Which movement was supported by Mahatma Gandhi? Vaikom Satyagraha, Guruvayur Satyagraha, justice movement, S N D P movement. किस आंदोलन का महात्मा गांधी ने समर्थन किया? Which movement was supported by Mahatma Gandhi? Vaikom Satyagraha, Guruvayur Satyagraha, justice movement, S N D P movement. तो आप ध्यान रखिए कि इनमें से दोनों ही आंदोलनों को, वाइकोम और गुरुवायूर, डायरेक्टली इनडायरेक्टली गांधी जी ने समर्थन किया था। लेकिन इसका जो करेक्ट आंसर होगा, ये जानबूझ के मैंने क्वेश्चन में रखा है क्योंकि अगर कभी प्रश्न बनता है, एक बार बना हुआ है, आगे भी बन सकता है, तो कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ए होगा। इसे महात्मा गांधी ने सपोर्ट किया था। सपोर्ट इस ऐसा नहीं है कि गुरुवायूर सत्याग्रह का उन्होंने सपोर्ट नहीं किया था, सपोर्ट उन्होंने गुरुवायूर का भी किया था। ये भी टेम्पल एंट्री से ही रिलेटेड है। गुरुवायूर सत्याग्रह भी जो है वो मंदिर प्रवेश आंदोलन ही है, आप लोग पढ़ चुके हैं, डिस्कस हो चुका है कंप्लीटली। तो वाइकोम सत्याग्रह में गांधी जी पर्सनली इन्वॉल्व हुए थे। उन्होंने नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में केरल का विजिट किया, केरल का विजिट किया। फिर वहां के जो क्वीन थी, महारानी थी, उनसे उन्होंने मुलाकात की। मुलाकात करने के बाद एक एग्रीमेंट हुआ, एक समझौता हुआ। उस समझौते के थ्रू जो मंदिर था उसमें दलितों को प्रवेश की अनुमति तो नहीं मिली, बट जो मंदिर के चारों ओर सड़क थे, जो सड़क थे उन पे चलने का अधिकार इन्हें मिल गया, चलने का अधिकार इन्हें मिल गया मंदिर के बाहर की जो सड़कें थी। तो इसमें ये डायरेक्टली इन्वॉल्व हुए थे। इसमें ये डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं हुए थे, क्यों? क्योंकि उस समय सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट चल रहा था, राष्ट्रीय आंदोलन चल रहा था, तो उसमें ये, लेकिन इसका ये समर्थन किए थे क्योंकि जब के केलप्पन जब के केलप्पन ने आमरण अनशन की शुरुआत की, फास्ट अनटू डेथ की शुरुआत की, तो वो इनको इस फास्ट अनटू डेथ से मना करते हैं। वो कहते हैं कि इसे आप तोड़ दीजिए, अगर मंदिर प्रवेश की अनुमति आगे नहीं मिलती है तो आंदोलन के बाद हम खुद इसके लिए आंदोलन करेंगे। तो सहमति गुरुवायूर सत्याग्रह से भी थी, लेकिन वाइकोम सत्याग्रह में गांधी जी डायरेक्टली इन्वॉल्व थे। इन्होंने केरल का दौरा किया सत्याग्रह के बाद, जब सत्याग्रह चल रहा था, सत्याग्रही गिरफ्तार हो रहे थे, तो उस समय उन्होंने दौरा किया। दौरा करने के बाद महारानी के साथ एक समझौता किया। समझौते के थ्रू यह निकल गया कि मंदिर में प्रवेश की उस समय अनुमति नहीं दी गई। नाइनटीन थर्टी सिक्स में जाकर के नाइनटीन थर्टी सिक्स में जाकर के मंदिर में प्रवेश की अनुमति मिली, जब त्रावणकोर के महाराजा ने त्रावणकोर के महाराजा ने एक कानून, एक आदेश जारी किया और जारी करके कहा कि सरकार के नियंत्रण में जितने भी मंदिर में मंदिर हैं उन सभी में हिंदू सभी हिंदू जातियों को प्रवेश की अनुमति दी जाती है। तो नाइनटीन थर्टी सिक्स में ये मिला, दस से ग्यारह साल इसके लिए संघर्ष करना पड़ा था वाइकोम सत्याग्रह। आज के लिए ये बहुत ही आसान बात दिखता है, बहुत ही सरल लगता होगा आप लोगों को कि मंदिर में प्रवेश से संबंधित मुद्दा कौन सा बहुत बड़ा मुद्दा है, लेकिन उस दौर का ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात थी। उस समाज पे एक धब्बा था। आज भी आप कई जगहों पे देख सकते हैं इस तरह की घटनाएं आज भी पेपर में आती हैं कि किसी कास्ट विशेष के व्यक्ति के द्वारा पूजा करने के बाद मंदिरों को धोने तक की बात आज भी समझ में आ, सुनने में आ जाती है, न्यूज में देखने को मिल जाता है। तो उस समय सोचिए कि कैसी स्थिति होगी। तो ये डायरेक्टली इन्वॉल्व, तो ये आप लोग बिल्कुल क्लियर रहिएगा कि जब भी इस तरह से प्रश्न आए, एक बार आया है इससे क्वेश्चन, अगर जानबूझ के मैं इसीलिए इसको रखा हूं और ऑप्शन में मैंने दोनों दिया हुआ है, गुरुवायूर भी और वाइकोम भी। इसका रीजन यही था कि आपको क्लियर कर दूं कि वाइकोम सत्याग्रह, इसमें अगर इस तरह से क्वेश्चन आए तो करेक्ट आंसर होगा। अगर गुरुवायूर और वाइकोम दोनों नहीं, दोनों में से कोई एक है तब तो बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर दोनों साथ है तब समस्या होती है।
Who started the Shuddhi purification movement? किसने शुद्धि आंदोलन चलाया था? Swami Dayanand, Swami Vivekanand, Raja Ram Mohan Roy, Swami Shraddhanand. Who started the Shuddhi movement? शुद्धि आंदोलन किसने चलाया था? तो स्वामी दयानंद, स्वामी विवेकानंद, राजा राम मोहन राय, स्वामी श्रद्धानंद, इन चार लोगों में से किसने चलाया था? तो शुद्धि आंदोलन स्वामी दयानंद ने चलाया था। ये आर्य समाज के संस्थापक थे, ये आर्य समाज के संस्थापक थे। इन्होंने शुद्धि आंदोलन इसलिए चलाया था कि जो हिंदू किसी वजह से, जो हिंदू कन्वर्ट हो गए हैं इस्लाम में या किसी अन्य धर्म में, ईसाई में, किसी मजबूरी में, तो वो पुनः हिंदू धर्म में वापस हैं, हिंदू धर्म में पुनः वापस आ सकते हैं। इसके लिए इन्होंने शुद्धि आंदोलन चलाया था। तो स्वामी दयानंद इसके करेक्ट आंसर हो गए, तो ये ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट है आपका Ishwar Chandra Vidyasagar was associated with which organisation? Ishwar Chandra Vidyasagar किस संगठन से संबंधित थे, किस संगठन से जुड़े हुए थे? ऑप्शन ए है आपका आर्य समाज, ऑप्शन बी है रामकृष्ण मिशन, ऑप्शन सी है ब्रह्म समाज, ऑप्शन डी है young Bengal movement. Arya Samaj, Ramakrishna Mission, Brahmo Samaj, Yuva Bengal Andolan, इन चारों में से आपको सिलेक्ट करना है और कमेंट के जरिए आंसर देना है कि कौन ईश्वर चंद्र विद्यासागर किस संगठन से जुड़े हुए थे। आर्य समाज, रामकृष्ण मिशन, ब्रह्म समाज, यंग बंगाल आंदोलन। तो इसमें करेक्ट आंसर आपका सी होगा, ब्रह्म समाज। ब्रह्म समाज से ये जुड़े हुए थे। Next, Rahnumai Mazdayasnan Sabha was founded by. Rahnumai Mazdayasnan Mazdayasnan Sabha was founded by. Rahnumai Mazdayasnan Sabha की स्थापना की गई थी। Option A Behramji Malabari, option B Dadabhai Naoroji, option C A K Gopalan, option D Raghunath Rao. इन चारों में से किसने रहनुमाई मज़दास्नान सभा की स्थापना की थी? यह सभा पारसी धर्म से रिलेटेड थी, पारसी धर्म में सुधार से रिलेटेड थी, पारसी धर्म में सुधार से रिलेटेड यह सभा थी। The Rahnumai Mazdayasnan सभा, इसकी स्थापना, इसको फाउंड किया था दादा भाई नौरोजी ने, के एम कामा थे।
दो तीन लोग इससे रिलेटेड थे, दादा भाई नौरोजी, कामा थे, फरदोनजी थे और एक लोग और थे जिनका नाम अभी मुझे ध्यान में नहीं आ रहा है। तीन लोगों ने, तीन चार लोगों थे उस समय। तो दादा भाई उन सभी में से कोई ऑप्शन में नहीं है, एकमात्र दादा भाई नौरोजी हैं। तो इसमें करेक्ट आंसर आपका दादा भाई नौरोजी होगा। तो ये हम लोगों का आज का क्लास यहीं पे समाप्त होता है। हम लोगों ने आज socio economic socio religious reform movement से रिलेटेड एमसीक्यू किया, चौथा सेक्शन था ये। आज हम लोगों का सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट से संबंधित जो डिस्कस था, आज यह टॉपिक यहाँ पे समाप्त होता है। इससे रिलेटेड आपको कोई भी समस्या हो, कोई भी बात हो, कोई भी दिक्कत हो तो आप मेरे number seven eight two seven six five four two six zero पे कांटेक्ट कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं आप। आज हम लोगों का ये पूरा टॉपिक कंप्लीट हो गया है। सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट हम लोगों ने कंप्लीटली डिस्कस कर लिया है। उससे रिलेटेड चार सेक्शन में हम लोगों ने एमसीक्यू किया। एमसीक्यू करने से पहले हम लोग टॉपिक डिस्कस करते हैं। दो तीन दिन के टॉपिक के बाद एक एमसीक्यू लेते हैं हम लोग, उसके थ्रू हम लोग डाउट क्लियरिंग सेशन रखते हैं, जिसके वजह से एमसीक्यू के जरिए अगर आपके कोई डाउट हो तो वो क्लियर हो जाए। आप सभी लोग प्लेटफॉर्म पे आए, इसके लिए लिए बहुत धन्यवाद। Let's crack UP exams पे आने के लिए आप सभी का धन्यवाद। अगर आपको क्लास अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि क्लास का नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिलता रहे और आपका कोई क्लास मिस ना होने पाए। बहुत ही शानदार टॉपिक चल रहा है। साथ ही साथ मैं बता दूं कि unacademy ई लर्निंग ऐप पे unacademy ई लर्निंग ऐप पे regular class ten to eleven चल रहा है, जहां पे यूपी स्पेशल डिस्कस किया जा रहा है। एमसीक्यू के थ्रू क्लास का डिस्कस किया जाता है। क्लास डिस्कस करने के बाद पर डे वहां पे near about ten question M C Q के रूप में लिए जाते हैं। एमसीक्यू के रूप में टेन क्वेश्चन लिए जाते हैं, जो क्लास का डिस्कस होता है नियर अबाउट चालीस से पचास मिनट के डिस्कस होता है। डिस्कस के बाद उसी टॉपिक से रिलेटेड दस एमसीक्यू पर डे लगभग वहां पे किया जाता है एमसीक्यू पे। ये सारे के सारे क्लास फ्री होते हैं unacademy ई लर्निंग ऐप पे, तो आप लोग उस क्लास को भी अटेंड करना न भूलें। आप सभी लोगों का प्लेटफॉर्म पे आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.